सभी दोस्तों को नमस्कार। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं नेनुआ की बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट रेसिपी। इस रेसिपी को हम बनाएंगे मसालेदार। तो दोस्तों बने रहिए और अगर आपको इस रेसिपी को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर नेनुआ ले लिया हूँ, एकदम फ्रेश ताज़े नेनुआ है। नेनुआ को मैंने यहाँ पर एक किलो लिया हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले हम नेनुआ को छीलेंगे, मतलब जो हरा पार्ट होता है उसको हम अच्छी तरह से छिलनी से छील लेंगे और छीलने के बाद दोस्तों नेनुआ के टॉप और बॉटम कट कर लेंगे। कट करने के बाद दोस्तों इस तरीके से मैं सारे नेनुआ को इस तरीके से छील लूँगा। फिर इसके बाद दोस्तों हम एक मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया हूँ और इसमें हम आधा चम्मच ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर देंगे। इसके बाद एक चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगा। इसके बाद एक चम्मच मैं यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड करूँगा। इसके बाद यहाँ पर आधा चम्मच आमचूर पाउडर ऐड कर दूँगा खट्टा सा फ्लेवर करने के लिए। इसके बाद आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और एक चम्मच मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ सरसों का तेल और इसके बाद सभी मसालों को मैं मिक्स कर लूँगा। तो ये हमारा मसाले तैयार हो गए हैं दोस्तों। इसके बाद मैं यहाँ पर भूल गया था नमक ऐड करने के लिए, तो मैं यहाँ पर आधा चम्मच नमक ऐड कर दूंगा मसालों में और फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे। तो अब एकदम से यहाँ पर रेडी हो गया है मसाले। इसके बाद दोस्तों जो हम छील कर रखे थे नेनुआ को, उसको लेंगे और नाइफ की सहायता से बीच से इस तरीके से चीरा लगा देंगे। चीरा लगाने के बाद दोस्तों जहां हम चीरा लगाए थे वहां पर मसाला भर देंगे अच्छी तरह से दोस्तों। तो इस तरीके से दोस्तों मैं यहाँ पर नेनुआ की रेसिपी बनाने वाला हूँ, जो कि ये है bharwa nenua. तो इस तरीके से मैं यहाँ पर सारे नेनुआ में मसाले भर दूंगा दोस्तों। इसके बाद दोस्तों जो मसाला बचा हुआ है इसको मैं बाद में यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर सारे नेनुआ में मसाले भर गए हैं। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ कढ़ाई और इस कढ़ाई में ऐड करूँगा दो चम्मच सरसों का तेल। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनेगी दोस्तों। जब ऑयल गर्म हो जाए अच्छी तरह से तब हम यहाँ पर नेनुआ ऐड करेंगे। तो अच्छी तरह से दोस्तों कढ़ाई में सेट कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों जो मसाला बचा हुआ था इसके बाद ऊपर से इस तरीके से छिड़काव कर दीजिए, जैसे मैं कर रहा हूँ वह उस तरीके से। फिर इसके बाद आधा चम्मच नमक इस तरीके से छिड़काव कर दीजिए दोस्तों।
और फिर उसके बाद दोस्तों ढक करके इसको हम पकाएंगे। तो इसको पकने में लगभग 10 से 15 मिनट का वक्त लगेगा दोस्तों। 10 से 15 मिनट के बाद ये देखिए बहुत ही बढ़िया दोस्तों नेनुआ भरवा अच्छी तरह से ये पक गया है, ये देखिए। और फिर चम्मच से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों ये नेनुआ भरवा जो मसालेदार बना है, बहुत ही टेस्टी दोस्तों ये बना हुआ है। और फ्लेम को दोस्तों यहाँ पर मैं बंद कर दूंगा और अब हमें इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ या पराठे के साथ खाएं, बहुत ही बढ़िया लगेगा दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं या पुराने हैं तो तब भी दोस्तों एक बार फिर से Subscribe कर दीजिएगा।